नमस्कार मेरे दोस्तों और मेरी दोस्तियों, स्वागत है आप सभी लोगों का फिर से एक Hero Honda super Splendor bullet train की ताज़ा ताज़ा वीडियो में। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ how to do three star without grand warden. अब Without Grand Warden वाली बात इसलिए क्योंकि हम लोगों का Grand Warden इस टाइम है अपग्रेड पर, और जब अपग्रेड पर है तो उसको यूज़ कर नहीं सकते हैं।
Warden.
पाँच दिन बाद हम लोगों को मिलेगा ये बुढ़वा वार्डन। तो भैया अटैक तो आज करना है और पाँच दिन बाद अब कैसे काम चलेगा, और हम लोगों को वॉर में थ्री स्टार लाना भी है। तो भाई साहब अगर Grand Warden हमारे पास नहीं है तो सबसे बेस्ट आर्मी रहेगी थ्री स्टार लाने के लिए इलेक्ट्रो चच्चा की आर्मी, क्योंकि अगर हम लोग हॉग और माइनर का अटैक करते हैं Without Grand Warden का तो उसमें वन स्टार का चांस बहुत ज़्यादा हो जाता है। हालांकि कुछ प्रो प्लेयर्स ला भी सकते हैं थ्री स्टार, लेकिन बहुत ही कम चांस रहता है, या फिर हाइब्रिड या फिर और भी कोई आर्मी यूज़ करने पर हम लोगों का लो परसेंटेज जाता है। और अगर आप यहीं पर यूज़ करते हैं इलेक्ट्रो ड्रैगन को तो आप लोगों का परसेंटेज भी हाई जाएगा और हो सकता है कि थ्री स्टार भी चला जाए। तो चलिए मैं चलता हूँ इसी बेस के ऊपर अटैक करूँगा, इस वाले बेस के ऊपर ये थोड़ा ठीक ठाक है, और वो भी लाइव अटैक मारेंगे इस बेस को धनाक से, क्योंकि हमारे पास Grand Warden नहीं है तो इसलिए थोड़ा सा नीचे जाएंगे। और देखिए अगर इस इलेक्ट्रो ड्रैगन की आर्मी को यूज़ कर रहे हैं आप लोग तो हमेशा ऐसे बेस के ऊपर मारिए जहां पर आप लोगों को चैन वैल्यू जो होती है, जो कि चिपके चिपके बिल्डिंग्स रहते हैं, वो ज़्यादा मिल पाए। तो इस वाले बेस पर हम लोगों को चैन वैल्यू बिल्कुल लल्लन टाप टाइप की मिल जाएगी। अब देखिए यहाँ पर है अपना बुढ़वा Grand Warden अपोनेंट का, तो इसीलिए एक सबसे पहले बलून डाला गया जिससे कि ब्लैक वाला जो माइन है वो ट्रिगर्ड हो जाए। रेज स्पेल इसलिए यूज़ किया गया क्योंकि यहीं पर क्वीन भी थी और भी बुढ़वा भी था, तो दोनों का डैमेज बहुत ही तगड़ा वाला मिलता है। अब थोड़ा सा फनलिंग होने तक हम लोगों को वेट करना है कि फनलिंग हो जाए, जिससे कि अपनी सभी की सभी आर्मी बिल्कुल मिडल में कोर में घुस जाए। क्योंकि भाई साहब Grand Warden नहीं है, Grand Warden रहता तो पूरी की पूरी आर्मी को सेव कर लेता है। इसीलिए हम लोगों को जो पूरी अपनी आर्मी है एक एक दो दो करके छोड़नी है। अगर ये सब चीज़ आप लोग ध्यान देंगे तो आप लोगों का भी थ्री स्टार आ जाएगा Without Grand Warden की भी। हम लोगों को टाउन हॉल निकाल लेना है बैटल बीम को छोड़ करके। याद रखिएगा ये सब बहुत ही छोटे छोटे पॉइंट्स हैं जो कि आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा वैल्यू प्रोवाइड करेंगे जब आप लोगों का हीरो अपग्रेड पर रहेगा और आपको थ्री स्टार भी लाना है। वहाँ पर दो बलून इसलिए छोड़ा गया जिससे कि हम लोग जब काली कलूटी रॉयल चैंपियन को छोड़े तो वो रॉयल चैंपियन डायरेक्ट अपना टारगेट करे इस ईगल के ऊपर, और ईगल निकल जाएगा तो डैमेज देने वाला कुछ खास इसमें आइटम बचेगा नहीं, इसलिए दो बलून के साथ जो साइड साइड के वो सब थे आइटम उनको उड़ा दिया गया। और भाई साहब जैसे हम लोग अपना इलेक्ट्रो ड्रैगन के अटैक में पूरा का पूरा इलेक्ट्रो ड्रैगन फटाफट फटफट छोड़ देते हैं, वो चीज़ इसमें गलती नहीं करनी है क्योंकि हमारे पास बुढ़वा वार्डन नहीं है। इस चीज़ का हमेशा अगर आप ख्याल रखेंगे तो अपनी आर्मी को बचा बचा करके यूज़ करेंगे। जैसे एक बलून अभी हमारे पास बचा हुआ है, इस बलून को इसलिए बचा करके रखा हूँ कि कोई अगर डिफेंस बहुत ज़्यादा परेशान करने लगेगा तो वहाँ पर छोड़ दिया जाएगा। ये बहुत ही छोटी छोटी पॉइंट्स रहते हैं जो आप लोगों को वॉर में या फिर सी डब्ल्यू के टाइम पर बढ़िया सा वैल्यू प्रोवाइड करेंगे। इन सब चीज़ों का अगर आप थोड़ा सा ध्यान देते हैं तो बहुत ही अच्छा रहेगा। बाकी उसके अलावा जो मन चाहे वो भी आप कर सकते हैं। और ये बेस को आसानी से मार दिया गया थ्री स्टार, वो भी विदाउट बुढ़वा के रहते हुए। और सिर्फ थ्री स्टार ही नहीं, अभी हमारे पास क्वीन की बल्टी एबिलिटी भी बची हुई है, जिससे आसानी से थ्री स्टार है और फिर एबिलिटी के साथ मतलब स्वैग के साथ हो गया ये थ्री स्टार। तो ये आप लोगों के सामने बिल्कुल प्रत्यक्ष रूप से मैंने अटैक किया और ये थ्री स्टार आया। थ्री स्टार का मिल जाए भाई अपने पास। अब चलिए मैं आप लोगों को एक और भी अटैक दिखाता हूँ, जिसमें अगर आप लोग एयर डिफेंस देखेंगे तो फुल्ली मैक्स्ड है अपना टाउन हॉल 14, टाउन हॉल 13 के अकॉर्डिंग बहुत ही मैक्स है। और भी जितने डिफेंस है वो सब भी काफ़ी मैक्स हैं, क्योंकि हमारे पास Grand Warden नहीं है तो इतना मैक्स भी भाई साहब पर्याप्त है। इसके लिए जैसे मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में बताया कि सबसे पहले साइड साइड के आप लोग वैल्यू निकाल लीजिए। और देखिए ये सबसे बेस्ट आर्मी है, अगर आपके पास कोई भी हीरो नहीं है तब इसे आप लोगों को परसेंटेज ज़्यादा तो मिलेगा ही, और दो स्टार का चांस जो है वो हमेशा कंफर्म रहता है। हमेशा बैटल ब्लिम्प को यूज़ करिए, साइड की फनलिंग करिए, दो स्टार हर एक बेस पर कंफर्म है। और जैसे मैं आप लोगों को बताया साइड की फनलिंग किया, बैटल ब्लिम्प को छोड़ करके टाउन हॉल को निकाल लिया। अब हमारे पास बहुत से ट्रूप्स बचे हुए हैं अभी जो कि जिंदा है, अब तो जिंदा है तो जी लेने दीजिए इन लोगों को। और ये बेस अभी कहीं ना कहीं पर लग रहा है कि थ्री स्टार हो जाएगा, क्योंकि बचा हुआ है एक सिंगल इन्फर्नो जो कि बहुत ज़्यादा वैल्यू नहीं कर पाएगा। अभी हमारे पास क्वीन जिंदा है भैया, क्वीन बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। और साइड की फनलिंग बहुत ही अच्छी थी, जिसकी वजह से हम लोगों का जो ट्रूप्स है पूरा का पूरा सही जगह पर जैसे जैसे जाना चाहिए था वैसे वैसे बिल्कुल उस जगह पर पहुंच गया। क्वीन हमारी अभी भी जिंदा है और बहुत ज़्यादा हेल्थ के साथ है, दो इलेक्ट्रो चच्चा भी जिंदा है और ये बेस भी गया थ्री स्टार, वो भी Without Grand Warden. तो बेसिकली हम लोगों को यही टेक्निक यूज़ करना रहता है कि देखिए अगर आपके पास Grand Warden नहीं है जो कि बहुत ज़्यादा वैल्यू करता है, पूरी की पूरी आर्मी को सेव कर देता है, लेकिन अगर वो नहीं है तो उसके लिए आप लोगों का सबसे बेस्ट आर्मी रहेगा इलेक्ट्रो ड्रैगन का। इससे आपको परसेंटेज भी ज़्यादा मिलेगा, दो स्टार का चांस भी हमेशा कंफर्म रहेगा, और अगर थोड़ा सा लहा कर बैठा करके मार दिया जाए तो थ्री स्टार भी रगड़ा दिया जाएगा। यही सब टेक्निक है जिससे आप अपना जो परफॉर्मेंस है उसको बेटर कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो लगी हो अच्छी तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर आप चैनल पे आए हैं पहली पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। साइड में जो बाबा जी के घंटे का बटन है उस बाबा जी के घंटे को भी दबा दीजिए। तो चलिए चलता हूँ, बाय बाय, मिलते हैं हम सभी लोग अपने अगले चगले पगड़े तगड़े वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी लोग खेलते रहिए Clash Of Clans, फोड़ते रहिए सभी का base. Bye bye, tata, see you, खत्म, टाटा।